जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह के दो दिन 14 दिसंबर और 15 दिसंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, आपका व्यापार कैसा चलेगा, नौकरी कैसी रहेगी, पारिवारिक जीवन कैसा होगा, स्वास्थ्य कैसा होगा और प्रेम संबंध कैसा रहेगा। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर नहीं किया है, और पास ही बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें, इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। अब जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि है, नक्षत्र क्या है, योग क्या रहेगा और चंद्रमा की स्थिति और बाकी ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी। 14 दिसंबर की बात करते हैं। 14 दिसंबर कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है जो कि सुबह तक रहेगी 9 बजे तक। उसके बाद तृतीया तिथि लगेगी। पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा सुबह पाँच बजकर चार मिनट तक। उसके बाद पुष्य नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन शुक्ल नाम का योग बन रहा है सुबह दस बजे तक। उसके बाद ब्रह्म नाम का योग बनेगा। ये शनिवार का दिन है और चंद्रमा रात्रि तक मिथुन राशि में रहेंगे, उसके बाद कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। पंद्रह दिसंबर की बात करें, पंद्रह दिसंबर कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि सुबह सात बजकर अठारह मिनट तक है। पुष्य नक्षत्र रहेगा सुबह चार बजे तक और ब्रह्म नाम का योग बन रहा है सुबह साढ़े सात तक। उसके बाद इंद्र नाम का योग बनेगा। रविवार का ये दिन है और चंद्रमा राशि बदल के कर्क राशि में आ चुके हैं। सूर्य वृश्चिक राशि में है, ज्येष्ठ नक्षत्र में है। इस दिन दोस्तों शुक्र का राशि परिवर्तन भी है। शुक्र भी शनि की राशि मकर राशि में प्रवेश करने वाले हैं, जिसका प्रभाव भी आपके ऊपर पंद्रह दिसंबर से देखने को मिलेगा। साथ ही चौदह दिसंबर से पंद्रह दिसंबर की सुबह तक पुष्य नक्षत्र बन रहा है और ये पुष्य नक्षत्र बहुत ही शुभ नक्षत्रों में से एक होता है। ये खरीदारी के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है, मांगलिक कार्यों के लिए बहुत ही शुभ नक्षत्र माना जाता है। तो अब इन्हीं के आधार पर हम जान लेते हैं कि ये जो दो दिन है ये किस तरह से आपके लिए विशेष हो सकते हैं, किन किन चीज़ों में आपको सफलता मिलने वाली है। तो चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा की स्थिति दोनों ही दिनों में आपके लिए बेहद शुभ योग बना रही है। आपको इन दो दिनों में जो शिक्षा के क्षेत्र में है उनको बेहद अच्छी सफलता मिलती हुई नजर आएगी। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप अपनी पढ़ाई में खुद को आगे बढ़ता हुआ पाएंगे। आपका मन बहुत अच्छे से पढ़ाई में लगेगा। आपको किसी नई जगह या किसी नए तरीके से पढ़ाई करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है, तो इस अवसर का आपको पूरा फ़ायदा उठाना है। अगर आपको कोई बहुत ही महत्वपूर्ण, आज आपको कोई बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना भी मिल सकती है जिससे मन खुश हो जाएगा और जिससे आपका किसी भी चीज़ को देखने का नज़रिया बदल जाएगा। किसी भी समस्या से निपटने का आपको एक, एक नज़रिया बदलेगा और कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा।
अगर आप अपने किसी काम के परिणाम को लेकर चिंतित हैं तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आने वाला समय में सब कुछ आपके लिए ठीक होने वाला है। आपको ये एहसास भी होगा आप बिना किसी बात के ही तनाव ले रहे हैं, तो किसी भी प्रकार का तनाव ना लें, अपने कार्य पर ध्यान दें, अपने कार्य से खुद को आगे बढ़ाने का प्रयास करें। ये बेकार की बातें हैं, ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है। आज का दिन आपके लिए व्यावसायिक तौर पर संपत्ति के लेन देन करने के लिए बहुत ही अच्छा दिन रहेगा। ये आपके लिए फ़ायदे का दिन साबित हो सकता है, तो इसमें आपको हिचकिचाना बिल्कुल नहीं है। लेकिन शेयर या किसी साझेदारी में पैसा ना लगाएं तो अच्छा होगा, चाहे कोई कितना भी बड़ा लालच दे ले। हो सकता है आपको कोई व्यक्ति लालच दे कहीं पैसा इन्वेस्टमेंट करने के लिए और वो लालच आपको पसंद भी आ जाए, तो पहले उससे उसकी अच्छे से जांच परख कर लेनी है, तब आपको कोई इन्वेस्टमेंट करना है जिससे आपके पैसे सही जगह पर जा सके। शुक्र का गोचर भी होगा जो कि आपके पांचवें भाव में होगा और ये आपके लिए आपके कार्य व्यापार की दृष्टि से बहुत ही बेहतर परिणाम देने वाला साबित होगा। जैसा कि कहा, ये समय विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा समय है। शिक्षा प्रतियोगिता में इस समय अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो आपके लिए बड़ी सफलता के योग बन रहे हैं। इसमें आपको इस समय सफलता मिल सकती है। आपका एग्ज़ाम चल रहे हैं तो इन दिनों में जो एग्ज़ाम होंगे उनमें आपको निश्चित तौर पर अच्छी सफलता मिल सकती है, तो इस समय का लाभ आप ज़रूर उठाएं। जो नए दंपति हैं उनके लिए संतान प्राप्ति का योग भी बन रहा है, क्योंकि ये भाव जो होता है ये संतान का भाव भी कहा जाता है और संतान भाव में जब शुक्र आएंगे तो आपके लिए सुखों के साधन बढ़ा देंगे और आपके लिए संतान प्राप्ति का योग भी इस समय बन रहा है। इस समय आप विदेश यात्रा के बारे में भी विचार कर सकते हैं। विदेश संबंधित यात्रा भी आपकी हो सकती है। ये जो समय होगा ये आपकी बुद्धि को बढ़ाने वाला समय होगा, आपके ज्ञान को बढ़ाने वाला समय होगा। सामाजिक जीवन में आपकी मान प्रतिष्ठा में इस समय वृद्धि देखने को मिलेगी। आपका जो रवैया होगा, आपका जो व्यवहार होगा वो बहुत ही विनम्र होगा, यानी आप बेहद सकारात्मक रहेंगे, लोगों के प्रति विनम्रता से पेश आएंगे और उनकी सहायता करने के लिए भी सबसे आगे खड़े होंगे। आप अपने परिवार में सकारात्मक बदलाव लेकर आएंगे। कुछ बड़े निर्णय भी आप इस समय ले सकते हैं और आपके लिए गए निर्णयों से, आपके लिए गए फैसलों से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने की पूरी संभावना बनी हुई है। अगर आप नया घर खरीदना चाहते हैं, नया वाहन खरीदना चाहते हैं तो आप निश्चित तौर से 15 दिसंबर से ले सकते हैं। इसमें आपको सहायता भी मिल सकती है, किसी की लोन लेना चाहते हैं तो वो भी मिल सकता है।
कारोबारी वर्ग के लोगों को केवल योजना ही नहीं बनानी चाहिए, इन योजनाओं पर अमल कर देना भी शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि ये समय आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प लेकर आया है। तो अपनी बनाई गई योजनाओं पर आप अमल करना शुरू कर दें, सोचते ही ना रहें। आपकी रचनात्मकता लोगों के सामने आने वाली है और इसके बल पर आप आगे भी बढ़ने वाले हैं। जो बच्चे स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं, खेलकूद से जुड़े हुए हैं, किसी भी तरह के स्पोर्ट्स से जुड़े हुए हैं, वो इस समय बेहद अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। तो इस प्रदर्शन से उनका कहीं सिलेक्शन भी हो सकता है। तो अपनी फिटनेस पर ध्यान दें और आगे बढ़ने के लिए तैयार रहें, क्योंकि ये समय आपको आगे बढ़ाने वाला होगा, आपके सुखों में वृद्धि कराने वाला होगा। और जहाँ से आपको सुख की प्राप्ति होती है, जिस गेम को खेलकर होती है, व्यापार करने से होती है, परिवार से मिलती है, उसमें आपको वृद्धि होने वाली है। तो इस समय का पूरा लाभ आप उठाएं। आपकी नौकरी में, आपके व्यापार में, हर तरह से आपके ये जो है ये खुशियों का समय रहने वाला है। आप जानते हैं आपके प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन और विवाह संबंध के बारे में। आप इस समय अपने पार्टनर से मिलने का ख्याल आपको उलझाए रख सकता है। अगर आप घर से दूर रहते हैं तो आप कोई घर जाने की आप प्लानिंग कर सकते हैं और परिवार से मिलकर बेहद खुशी का अनुभव भी आप करेंगे। आपकी जो आपने दृढ़ निश्चय किया है, जो आपने धीरज दिखाया है, उसका अच्छा परिणाम आपको इन दो दिनों में मिल सकता है। अगर आपने किसी चीज़ को लेकर बहुत धैर्य से काम लिया है तो उसके अच्छे परिणाम आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। अगर आप अपनी पसंद और प्राथमिकता पर अडिग रहेंगे तो आपके लिए आपका पार्टनर भी मिलने वाला है। जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए विवाह के अच्छे प्रस्ताव मिलने वाले हैं, जिन जो आपके जीवन में एक नई बहार लेकर आ सकते हैं। तो इन दिनों शादी का भी योग आपके लिए बना हुआ है और तो शादी भी आपके समय फिक्स हो सकती है। आपके लिए जीवन साथी की जो आपकी पसंद थी वो पसंद आपकी पूरी हो सकती है, जिससे परिवार का माहौल भी अच्छा रहेगा और आपके जीवन में कोई नया सदस्य भी आ सकता है। वैवाहिक जीवन इस समय ठीक ठाक रहेगा, हालांकि आप व्यस्त काफ़ी रहेंगे इस समय, एक दूसरे को समय नहीं दे पाएंगे, लेकिन आपका जीवन अच्छा रहेगा, सुखमय रहेगा, एक दूसरे की भावनाओं की कदर आप करेंगे। अब हम स्वास्थ्य की बात करते हैं तो आप महसूस करेंगे कि आप अपने लक्ष्य से अलग तो नहीं जा रहे, यानी आप जो व्यायाम करते हैं, आप जो योग करते हैं, उससे अलग दिशा में तो नहीं जा रहे। इसलिए अपने लिए समय निकालें और समय निकालकर व्यायाम पर ध्यान दें। आप प्राणायाम कर सकते हैं, इससे आपका दिमाग शांत रहेगा और किसी को भी किसी भी काम को मन लगाकर काम करने में आपको मदद मिलेगी। तो अपने स्वास्थ्य की तरफ आपको ज़रूर ध्यान देना है, अपने लिए वक्त ज़रूर निकालना है, क्योंकि इससे ही आप स्वस्थ रह पाएंगे, फिट रह पाएंगे और जो भी कार्य करते हैं, बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, उसमें फुल एनर्जी के साथ आप काम कर पाएंगे। इसकी शुरुआत फिटनेस के साथ ही होनी चाहिए, तो अपनी फिटनेस पर आपको अधिक से अधिक ध्यान रखना है।
विद्यार्थियों की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए तो ये समय बहुत ही शुभ है। कह सकते हैं सबसे शुभ समय ये विद्यार्थियों के लिए है, क्योंकि उनको अच्छी सफलता मिलने के योग इन दो दिनों में है। प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिल सकती है, किसी एग्ज़ाम में बैठते हैं वहाँ आपको सफलता मिल सकती है। तो विद्यार्थियों के लिए ये समय अच्छी पढ़ाई करने का है, पढ़ाई पर फोकस भी कर पाएंगे और सफलता भी पा सकेंगे। तो पूरा ध्यान लगाएं इस समय। अब बात करते हैं इस 14 दिसंबर की। 14 दिसंबर पुष्य नक्षत्र बन रहा है जो 15 दिसंबर तक रहेगा। तो अगर आप कोई शुभ कार्य करना चाहते हैं, कोई बड़ी खरीदारी करना चाहते हैं तो आप निश्चित तौर पर इस दिन कर सकते हैं, क्योंकि खरीदारी करने के लिए ये नक्षत्र बहुत अच्छा होता है। तो इसके लिए आप, आपको गाड़ी खरीदनी है, आपको मकान अपने लिए ख़रीदना है, तो इन दिनों में आप उनकी शुरुआत कर सकते हैं। इस समय किया गया कोई भी ऐसा कार्य आपके लिए सफलतादायक रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।